हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Working Thoughts में स्वागत है। आज इस वीडियो में रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि छः फ्रेंड है, छः जो है एक सर्कल में जो है सेंटर की ओर मुख करके बैठा है, ठीक है। तो जब भी सेंटर की ओर मुख करेगा तो और लेफ्ट चलने को कहेगा तो हम किधर क्लॉकवाइज चलेंगे, और जब भी राइट यानी कि दाएं ओर चलने कहेगा तो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। और इसका जस्ट उल्टा अगर क्या सेंटर के विमुख होकर यानी सेंटर से बाहर की ओर मुख करके बैठेगा तो उस कंडीशन में लेफ्ट अगर चलने कहेगा तो एंटी क्लॉकवाइज घड़ी के विपरीत दिशा में, और राइट चलने को कहेगा तो क्लॉकवाइज। लेकिन ये कहाँ केंद्र की ओर मुख करके है, टुवर्ड्स सेंटर है, तो लेफ्ट यानी कि बाएं चलने को कहेगा तो कहाँ चलेंगे हम, घड़ी के दिशा में क्लॉकवाइज, और राइट यानी कि दाएं चलने को कहेगा तो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। इतना ध्यान में रखना है। उसके बाद क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि छह मित्र है और वृत्ताकार रूप में केंद्र की ओर मुख करके बैठा हुआ है, ठीक है। उसके बाद क्या दिया है कि रूना, चारू और परी महिलाएं हैं। उसके बाद वरुण, मनु और प्रकाश क्या है, मेरा पुरुष है, तो ये लिख लेते हैं, ठीक है। वहाँ पर तो जैसे क्लॉकवाइज दिया हुआ है छः व्यक्ति है, तो छः व्यक्ति का हम जगह बना लेते हैं, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच और छः यहाँ पर हो गया, ठीक है ना, ये हो गया। उसके बाद यहाँ क्या कह रहा था कि देखिए रूना है, चारू और परी महिलाएं हैं, तो रूना हो गया, चारू हो गया और परी कौन है, महिलाएं हैं यानी कि फीमेल है, नेगेटिव देते हैं, फीमेल है यानी कौन, नेगेटिव। उसके बाद क्या कह रहा है यहाँ पर कि वरुण, मनु और प्रकाश क्या है, पुरुष है, ठीक है। वरुण हो गया, ये चूँकि परी को पी आर से डिनोट करते हैं, वरुण हो गया, मरी ठीक है, वरुण हो गया, मनु हो गया, प्रकाश को पी ए से डिनोट करते हैं, ये क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद में स्टेटमेंट देखिए कह रहा है कि मनु जो है वरुण और प्रकाश के मध्य में बैठा हुआ है, ठीक है। मनु जो है वरुण और प्रकाश के मध्य में बैठा हुआ है, तो क्या करेंगे कि मनु को यहाँ बैठा दिए, वरुण को यहाँ बैठा दिए और प्रकाश को यहाँ बैठा दिए। अब उसके बाद क्या कह रहा है, तो इसमें दो कंडीशन होगा, या तो वरुण यहाँ भी हो सकता है और प्रकाश यहाँ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन आगे का स्टेटमेंट पढ़ लीजिए, तब नेक्स्ट कंडीशन को जो है इधर नेक्स्ट इसके बगल में बना देंगे, ठीक है। अभी यही रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या कर रहा है कि चारू जो है परी और रूना के मध्य में बैठा है, तो तीन तो इंगेज हो गया, चारू भी कहाँ है, बीच में बैठा है चारू, ठीक है, चारू बीच में बैठा है। और ये चारू जो है कहाँ बैठी हुई है, परी और रूना के मध्य में बैठी है। ये कह रहा है ना, चारू परी और रूना के मध्य में बैठी हुई है, ठीक है, चारू परी और रूना के मध्य में बैठी हुई है। देखिए और यहाँ देखिए, यहाँ दे दिए परी, यहाँ दे दिए, और उसके बाद क्या दे दिए, रूना यहाँ दे दिए, ठीक है ना। उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद कह रहा है कि वरुण और परी एक दूसरे के आमने सामने हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए वरुण ये हो गया, ठीक है, और परी ये हो गया, ये आमने सामने हो गया, तो यानी ये कंडीशन क्या हो गया, सेटिस्फाई हो गया। इसलिए क्या करेंगे, इसको छोड़ देंगे, कुछ नहीं इसमें चेंज करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्या कह रहा है कि रूना के दाईं ओर पुरुष बैठा हुआ है, ये भी एक कंडीशन है। तो आप देखिए ये रूना क्या थी, ये रूना जी थी, ये क्या थी, ये तो एक फीमेल थी। रूना क्या थी, एक फीमेल है ना। और देखिए रूना एक फीमेल है, उसके बाद चारू क्या है, फीमेल है, उसके बाद ये क्या है, ये भी फीमेल है, ये क्या है, मेल है, ये भी मेल है और ये भी मेल है। तो कंडीशन में कह रहा है रूना के जो दाईं ओर है, यहाँ कह रहा है ना रूना के दाईं ओर पुरुष बैठा है, यानी दाईं ओर यानी कि एंटी क्लॉकवाइज में पुरुष बैठना होगा। देखिए एंटी क्लॉकवाइज में दाईं ओर चलेंगे तो क्या हो गया, वरुण मेरा हो गया, तो वरुण क्या हो गया, पुरुष हो गया। तो ये भी कंडीशन एक सेटिस्फाई हो जाता है। तो आप क्या करना होगा, तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रकाश के एकदम दाईं ओर कौन बैठा है, यानी कि प्रकाश से हम एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो वहाँ पर कौन बैठा हुआ है, तो देखते हैं कौन बैठा हुआ है। आगे देखिए प्रकाश यहाँ पर है ना, प्रकाश के एकदम दाएं पूछ रहा है कौन बैठा हुआ है, तो प्रकाश के दाएं एकदम कौन बैठा हुआ है, ये परी बैठी हुई है ना, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, परी, ठीक है, ये परी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो option number A is the correct answer. अब नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट में क्या दिया गया है कि 1 जनवरी जो है 2018 को सोमवार था, तो इनमें से किस वर्ष जो है का नया वर्ष जो है सोमवार को शुरू होगा। यानी कि कह रहा है यहाँ पर कि 1 जनवरी जो है 2018 जो है क्या है, ये सोमवार है, ठीक है। तो 1 जनवरी, नया वर्ष 1 जनवरी को स्टार्ट होता है, तो यहाँ कौन सा ईयर लेंगे इनमें से, मतलब ये जो ऑप्शन है इनमें से कि ये भी क्या हो जाए, सोमवार हो जाए। तो सोमवार तभी होगा जब सोमवार दिया गया क्या है, जब ये सोमवार है, और सोमवार तभी होगा जब जो है 7 दिन या 7 दिन का मल्टीपल में इसमें ऐड करेंगे तो वो सोमवार होगा। 7 दिन ऐड करेंगे सोमवार सोमवार तो भी सोमवार होगा। 7 दिन का मल्टीपल में कुछ भी लीजिए, यानी कि 7 लीजिए, 14 लीजिए, 21 लीजिए, 28 लीजिए, यानी कि जो 7 का जो पहाड़ा होगा, ठीक है, काउंटिंग 7 1 जा 7, 7 2 जा 14, ऐसे करके अगर करेंगे तो सभी क्या होगा, सोमवार ही होगा। अगर कोई भी डेट हो उसमें अगर 7 दिन ऐड करेंगे या 7 दिन का मल्टीपल ऐड करेंगे तो वही दिन होगा, ठीक है। तो अब देखिए हमको कैसे इसको करेंगे।
ठीक है। तो मान लेते हैं कि अब चूँकि यहाँ पर एक जनवरी ही था ना, अब जो भी आएगा तो यहाँ क्या हो गया, मेरा दिन भी और डेट भी, दिन भी और डेट भी क्या है, सेम है, इसलिए इसको छोड़ देंगे, सिर्फ हम ईयर के बेस पर काउंट करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर मान लीजिए कितना है, 2018 है, 2018 हो गया। तो पहला ईयर ये 2020 को देखते हैं क्या होगा। इसमें देखिए डिफरेंस कितना है, दो दिन का डिफरेंस है। अब दो दिन का डिफरेंस है तो इसमें कितना लीप ईयर होगा, कितना नॉन लीप ईयर होगा। ये क्या चार से डिवाइड लगेगा क्या? नहीं लगेगा, यानी कि इसमें जो है कितना होगा, दो दिन एक्स्ट्रा होगा, क्योंकि अगर जो इसमें डिवाइड कर रहे हैं वो और जिसको डिवाइड कर रहे हैं वो अगर छोटा होगा, जैसे दो को चार से डिवाइड कर रहे हैं, दो तो चार से छोटा है, ठीक है, यानी कि जो रिमेनिंग होगा वो कितना होगा, दो दिन ही होगा। रिमेनिंग कितना होगा, प्लस टू ही होगा। तो अगर दो दिन होगा तो क्या होगा, नहीं सेवन या सेवन के मल्टीपल में ऐड करेंगे तभी सोमवार होगा, यानी ये जो दो हुआ ये क्या हो गया, ऑड डे मेरा हो गया, ठीक है। ये जो दो ईयर होगा ये क्या हो गया, इसमें लीप ईयर एक भी नहीं आ रहा है। 2018 से 2000 के बीच में क्या लीप ईयर कोई आ रहा है क्या, नहीं, एक केवल मेरा कितना आ रहा है, 2019 आ रहा है, यानी कि लीप ईयर मेरा एक भी नहीं आ रहा है। दो उन्नीस हो गया और 2020 हो गया, ठीक है, यानी जी कि 2018 हो गया और 2019 हो गया, ठीक है, बीच में लेना है, 2018 से 2020 में लेना है, 2020 में तो 2000 आ, आ, किसको 18 को काउंट किए और 2019 को काउंट किए, 20 को अभी काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसके बीच में कौन सा हो गया, क्योंकि 2020 तक ही जाना है हमको, ठीक है। तो क्या हो गया, एक जनवरी तक जाना है, इसलिए टोटल को काउंट नहीं कर रहे हैं। तो 2018 भी लीप ईयर नहीं है और ये भी मेरा क्या है, 2019 भी लीप ईयर नहीं है, यानी ये जो प्लस टू आ रहा है ये क्या हो गया, ऑर्डिनरी मेरा ईयर हो गया। तो ऑर्डिनरी ईयर में क्या हम जानते हैं कि एक दिन एक्स्ट्रा होता है, ठीक है, ऑर्डिनरी ईयर में मेरा एक दिन एक्स्ट्रा होता है, और जो लीप ईयर होगा उसमें कितना दिन एक्स्ट्रा होता है, जो लीप ईयर होगा उसमें दो दिन एक्स्ट्रा होता है, है ना, ये बात तो पता है। तो इसमें जब मेरा क्या हो गया कि ये जो सिर्फ दो ईयर हो गया, ये दो ईयर क्या हो गया, इसमें ये नॉन लीप ईयर हो गया, यानी कि 2018 हो गया, 2019 हो गया। अभी 2020 को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि 2020 का एक जनवरी तक ही जा रहे हैं, ठीक है, एक जनवरी से लेके 2020 तक का एक जनवरी ही जा रहे हैं, इसलिए केवल इसमें पूरा पूरी जो है दो साल आ रहा है, 2018 आ रहा है पूरा, 2019 आ रहा है, यानी इसमें जो है मेरा एक दिन एक्स्ट्रा होगा, यानी कि दो गुना एक यानी कि दो दिन एक्स्ट्रा हो गया, दो दिन एक्स्ट्रा हो गया, इसका मतलब क्या हो गया कि सोमवार से दो दिन एक्स्ट्रा हम बढ़ेंगे, दो यानी बुधवार होगा, लेकिन हमको चाहिए कितना, सोमवार चाहिए, इसलिए तो नहीं होगा ये, इसलिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो गया। अब हम क्या चेक करेंगे, 2018 से लेके 2000 नेक्स्ट हम 22 को चेक कर लेते हैं। अब इसमें देखिए कितना हो गया, चार हो गया, फोर ईयर हो गया। अब चार साल में कोई भी इसमें लीप ईयर है क्या? अब देखिए इसमें 2018 को काउंट करेंगे, 2019 को 20, 21, 22, ठीक है, 2018 से 2022 तक आ गया, यानी कि 2018, 2019, 2020, 2021, इसी को लेंगे, लास्ट वाले को 22 को नहीं लेंगे क्योंकि 1 जनवरी तक ही हो रहा है। टोटल जो हम काउंट कर रहे हैं 2018 1 जनवरी से चल रहे हैं, तो उसका 2019 का 1 जनवरी, 2020 का 1 जनवरी भी पूरा चलेगा, 2021 का, लेकिन 2022 को पूरा नहीं ले रहे हैं, सिर्फ 1 जनवरी, इसलिए 2022 को कंप्लीट हम नहीं लेंगे, ठीक है। तो इसके बीच में फोर ईयर का हो गया, गैप हो गया ना, 2018, 2019, 2020, 2021। अब बताइए 2018 क्या लीप ईयर है? नहीं है। 2019 क्या लीप ईयर है? नहीं है। 2020 लीप ईयर है, यानी कि मेरा कितना आ गया, एक लीप ईयर आ गया। फिर 2021 भी लीप ईयर नहीं है, यानी कि एक लीप ईयर आ गया इस चार साल के गैप में, तीन नॉन लीप ईयर आ गया। अब इसको कैसे करके देखेंगे, ये तो हम हाथ से लेके काउंट कर दिए, तो डायरेक्टली कैसे करेंगे? जैसे चार साल का यहाँ हमने गैप कहा, अब चार साल को इसको क्या चार से डिवाइड करेंगे, लीप ईयर जाने के लिए चार से डिवाइड करते हैं। जब इसको चार से डिवाइड करते हैं तो कितना एक टाइम में खाता है, ठीक है, एक टाइम में खा जाता है। जब एक टाइम में खा, खा गया तो रिमेनिंग कितना हो गया, चार माइनस एक तीन, वही एक और तीन इसको डायरेक्टली देखिए यहाँ पर निकाले थे ना, तो यही तरीका है कि चार से भाग देंगे, जितना टाइम खाएगा वो हो गया लीप ईयर, जो रिमेनिंग रह गया वो हो गया नॉन लीप ईयर, ठीक। यानी कि इसको चार से जब भाग दे दिए तो इसमें क्या हो गया, एक लीप ईयर हो गया, और क्या हो गया रिमेनिंग कितना, चार माइनस एक तीन नॉन लीप ईयर हो गया, ठीक। अब देखिए हमको पता है कि जो लीप ईयर होता है उसमें दो दिन एक्स्ट्रा होता है, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, और जो नॉन लीप ईयर होता है एक होता है, तो इसको एक से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो यहाँ कितना हो गया दो, ठीक है, और इसको कितना हो गया प्लस तीन हो गया, तीन एकम तीन, तो कितना हो गया पूरा पूरी पाँच। ये देखिए यानी कि पाँच दिन मेरा क्या हो गया एक्स्ट्रा हो गया। सोमवार में पाँच ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सोमवार नहीं, मिनिमम सात आना चाहिए, यानी ये भी क्या होगा नहीं होगा, ठीक है, ये भी नहीं हुआ। तो अब क्या लेंगे, 2018 ले लिए, 2023 को भी लेते हैं, 2023 में अगर लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, पाँच साल का गैप हो जाएगा, ठीक है, पाँच साल का गैप हो गया, चार से डिवाइड चार एकम चार हो गया और रिमेनिंग पाँच माइनस एक हो गया चार। इसको क्या करेंगे, ये लीप ईयर हो गया ना, एक से हो गया तो ये क्या हो गया, लीप ईयर हो गया, ये एक क्या हो गया, लीप ईयर हो गया, तो इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि दो दिन एक्स्ट्रा, और ये चार क्या हो गया, नॉन लीप ईयर, यानी कि एक दिन एक्स्ट्रा हो गया इसमें, यानी इधर क्या हो गया दो हो गया, इधर क्या हो गया चार हो गया। तो इसको ऐड करते हैं तब छः दिन ही होता है, तो सोमवार में छः दिन ऐड करेंगे, या सोमवार आएगा नहीं आएगा, तो ये भी मेरा नहीं हुआ। अब देखिए और क्या करना होगा, फिर अब लास्ट एक तो आंसर ये 2024 होना ही है, इसको देख लेते हैं, 2018 हो गया, 2024 हो गया, ये कितना हो गया, छः दिन हो गया ना। अब छः को चार से डिवाइड देंगे, चार एकम चार और इधर छः माइनस एक हो गया पाँच। तो अब इसको करेंगे, ये क्या हो गया, लीप ईयर हो गया, छः कम छः, चार एकम चार। तो इसको कितना करेंगे, दो से गुना कर देंगे और इसको एक से गुना कर देंगे, यानी ये कितना हो गया दो, इधर हो गया पाँच। अब देखिए पाँच प्लस दो हो गया सात, तो सात दिन अगर सोमवार में ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये भी सोमवार हो जाएगा, यानी इसका correct answer option number D होगा। समझ में आ गया तो एक कमेंट ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है लॉजिकल सीरीज़ है और इसमें फिल इन द ब्लैंक्स को लेकर जितने भी लेटर हैं ये कितना है, ट्वेंटी है, ठीक है। और ट्वेंटी लेटर में अगर इसको डिवाइड करेंगे तो कितना, अगर चार चार करके डिवाइड करेंगे तो पाँच पेयर बनेगा और पाँच पाँच करके बोलेंगे तो चार पेयर बनेगा, और चारों पेयर क्या होगा आपस में रिपीट होगा, ठीक है। एक पेयर जैसा होगा वो भी नेक्स्ट पेयर होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है। तो इसमें आप देखिए अब हमको क्या करना होगा कि यहाँ पाँच पाँच का लेते हैं, यानी ऐसे हो गया पाँच और ऐसे हो गया पाँच और ऐसे हो गया पाँच, ये देखिए सब में पाँच पाँच है। अब क्या होगा कि H के पहले, ठीक है, यहाँ पर देखिए H के पहले क्या है, J है, तो यहाँ पर H के पहले क्या बैठा दिए हम, J बैठा देते हैं, ठीक है। H के पहले क्या यहाँ पर बैठा देते हैं, J बैठा देते हैं, ये J हो गया। हर जगह में H के पहले क्या हो गया, J हो गया। यहाँ भी H के पहले देखिए क्या है, J ऑलरेडी दिया गया है। उसके बाद H के पहले यहाँ भी क्या बैठा देते हैं हम, J बैठा देते हैं, ठीक। उसके बाद क्या होगा, ये देखिए सभी L से स्टार्ट है ना, तो यहाँ भी हम क्या करेंगे, L बैठा दिए, ठीक है। सभी जो है L से स्टार्ट है इसलिए यहाँ भी L बैठा दिए। अब देखिए डिफरेंस क्या हो रहा है, सेकंड लेटर यहाँ T है, यहाँ क्या होगा, यहाँ V है, फिर यहाँ क्या होगा, ठीक है ना। देखिए ऑप्शन को अगर देखेंगे तो सेकंड वाला जो है यू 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 करके दिया हुआ है, ठीक है, ऑप्शन को भी देख के चलना है। तो सेकंड वाला जो भराएगा ये क्या, टी के बाद यू भराएगा, ठीक है ना। सेकेंड जो फर्स्ट भराएगा तो फर्स्ट वाला जो है यहाँ पर जे है और सेकंड वाला जो फिल इन द ब्लैंक्स ये सभी में यू करके है, तो यहाँ पर ये क्या किया गया है कि यू भर दिया गया है, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा, यानी कि टी के बाद यू हो गया, एक इंक्रीज कर गया। फिर यू के बाद सेकंड वाला में यहाँ देखिए नेक्स्ट पेयर में वी हो गया, फिर नेक्स्ट पेयर में एक बढ़ जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, ये डब्लू हो जाएगा। समझ में आ गया, ठीक है। एक एक करके वो इंक्रीज कर गया। अब देखिए क्या है, जे के पहले यहाँ पर क्या है, के है, तो यहाँ भी क्या भर दिए, के भर दिए। जे के पहले यहाँ भी के भर दिए। देखिए सभी में उसके बाद क्या है, एक है, यहाँ पर एल के है, ये फिर एल एल करके है, ठीक है, और फिर यहाँ पर के है, जे है, कंप्लीट हो गया। यानी कौन सा हो गया, क्या क्या भरे, यहाँ पहला वाला हम जे, यू, फिर एल, फिर के, फिर क्या भरे, डब्लू और जे। तो ये किस किस ऑप्शन में जे से स्टार्ट हो रहा है, तो ये तो नहीं होगा, उसके बाद ये भी नहीं होगा, कौन सा हो जाएगा, सेकंड लास्ट अगर देखें तो एक्स जे है और डब्लू है, तो ये तो एक्स ये भी नहीं होगा। सेकंड लास्ट में क्या है, एक्स और जे है, तो ऑप्शन नंबर डी मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए इसको कैसे करेंगे। इसको करने के लिए हमको नंबर ऑफ ट्रायंगल, तो इसमें कौन सा मान लेते हैं, ये अगर शेप है, ठीक है, ये अगर मेरा मान लीजिए शेप है, अगर हम ऊपर से जो है यहाँ पर एक रेखा खींच देते हैं तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक पार्ट और दो पार्ट, यानी one plus two is equal to three. तो इसमें कितना काउंट करेंगे, थ्री ट्रायंगल, ठीक है। लेकिन इसका बेसिक अगर देखें तो किस तरह से हो रहा है, बेसिक किस तरह से हम करेंगे। बेसिक करने के लिए क्या करना होगा, जैसे ये जो हो गया एक ट्रायंगल हो गया, और इधर वाला क्या हो गया, ये भी एक ट्रायंगल हो गया, और नेक्स्ट अगर लेंगे तो ये वाला जो है एक बड़ा वाला भी तो ट्रायंगल होगा, तो एक छोटा वाला दो गो और एक बड़ा वाला तीन गो, या फिर डायरेक्टली इसमें क्या करते हैं हम, वही करते हैं कि वन और टू को डायरेक्टली ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो इसको कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसमें और एक मेथड इसका ये है, एक तो ये मेथड हो गया एक का गिनने के लिए, लेकिन एक क्विक मेथड ये है, तो कितना हो गया, ये दो प्लस एक क्या हो गया, तीन हो गया, ठीक। तो क्या हो जाएगा, एन हो गया, तो नंबर ऑफ ट्रायंगल कितना हो गया, ये जोड़ लेते हैं, गैप कितना है दो, गैप कितना है इसमें, ये देखिए गैप अगर देखें तो कितना है गैप, ओ सॉरी, ये गैप कितना है, ये गैप कितना है, एक गैप है और दो गैप है, तो हम कुछ नहीं करेंगे, दो हो गया और एक बढ़ा कर कर देंगे तीन, ठीक है। क्या होता है जैसे, और बटे दो हो गया और दो और दो कैंसिल हो गया तो हो गया तीन। इसको किस तरह किए, इसमें किए n n plus one divide by two, ये किस लिए करते हैं, N N plus one divide by two किस में करते हैं, यदि कोई भी सम निकालना होता है one plus two plus three natural number का अगर सम निकालना करता है तो ये करना होगा, ठीक है। जैसे अगर आपको one plus two plus three का निकालना है, one plus two plus three का निकालना है, जैसे यहाँ तीन टर्म है तो हम क्या करेंगे, तीन हो गया और एन तो तीन हो गया, एन प्लस वन यानी कि चार डिवाइड बाय दो, तो कितना हो गया दो, तो छः, और यहाँ भी ऐड कीजिए तो तीन दो पाँच प्लस एक छः, तो इस तरह से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो गैप कितना हो गया, छः हो गया। मान लीजिए इसमें और एक मेथड बताते हैं, मान लीजिए कि ऐसे हो गया, ठीक है, इसमें इस तरह का ट्रायंगल दिया हुआ है और इसमें दो गैप दिया है, तब किस तरह करेंगे, तो इसमें एक गैप ये वाला हो गया, दूसरा गैप यहाँ से यहाँ तक और तीसरा गैप यहाँ से यहाँ तक, तो हो गया तीन गुने एक इंक्रीज करके चार डिवाइड बाय दो कर दिए, तो कितना हो तीन दूना छः। अब जो मेथड आप जानते हैं उससे भी करके देखिए, ये तो छः हो गया, तो ये कितना हो जाए, इसको वन इससे कीजिए, ठीक है, तो यहाँ कितना हो जाता है, वन हो गया, टू हो गया और थ्री हो गया। इसको ऐड कीजिए, three plus two plus one is equal to six, देखिए सिक्स इसमें भी आ रहा है, तो मेथड इसका यही है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर कैसे है कि ये वाला है, यहाँ पर देखिए ये एक ट्रायंगल हो जाता है और यहाँ से एक ट्रायंगल ऐसे करके हो जाता है और यहाँ हो गया। अब देखिए इसमें कितना, एक गैप, दो गैप, तीन गैप, चार गैप, ठीक है, चार हो गया और गुने क्या कर दिए, एक इंक्रीज करके पाँच डिवाइड बाय टू कर दिए इधर, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाता है, दो दूनी चार, यानी इधर कितना हो गया, दस हो गया। अब देखिए ऊपर में भी क्या है, एक गैप, दो गैप, तीन गैप, चार गैप, यानी उसी तरह होगा। इसको डायरेक्टली क्या करेंगे, गुना दो कर देंगे, यानी कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। दस गुना दो कितना हो गया, बीस हो गया, ठीक है। तो इधर कितना हो गया मेरा, ट्वेंटी हो गया। अब देखिए नेक्स्ट में लेके चलेंगे, इधर भी देखिए गैप कितना, एक गैप, दो गैप, तीन गैप, चार गैप, वही बात होता है, चार गैप इधर भी हो गया, ठीक है, और इधर भी क्या चार गैप हो गया। यानी चार गैप होने के लिए तो हमने पहले निकाल चुका है ट्वेंटी, तो इसी तरह इधर भी हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, क्योंकि इस साइड भी इस पार्ट में भी ट्वेंटी हुआ और इधर भी मेरा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा, क्योंकि नीचे वाले में कितना हो जाएगा दस और ऊपर भी दस, तो हो गया बीस, ठीक है। तो और एक हो गया, कितना लिख लिए, बीस लिख लिए। फिर नेक्स्ट क्या मेरा आ गया, अब देखिए यहाँ तक तो हो चुका ना, यहाँ तक तो हो चुका। अब नेक्स्ट मेरा कौन सा हो गया, ये वाला सिर्फ बाकी है, ये वाला एक ट्रायंगल है ये वाला, और दूसरा है ये ट्रायंगल, और तीसरा है ये ट्रायंगल, ठीक है। तो इसमें भी कितना गैप हो जाता है आप देखो, इसमें भी अगर लेंगे तो एक गैप, दो गैप, तीन गैप, तो तीन हो गया, गुने एक बढ़ा के चार, और डिवाइड बाय क्या कर दिए two, N N plus one by two, N कितना हो गया तीन गैप हो गया, और प्लस एक चार, और डिवाइड बाय तीन दूना कितना हो गया, तीन दूना छः, तो और इधर कितना हो गया छः, यानी ऐड इसको करेंगे तो कितना हो गया फोर्टी सिक्स, ऐसे हो गया फोर्टी सिक्स इसका आंसर होगा। तो कौन सा आंसर होगा, ऑप्शन नंबर, ये क्विक मेथड है फाइंड करने का, बेसिक भी मेथड है, ठीक है, उस बेसिक मेथड को भी मैं बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर बी हो गया। जो ये बेसिक मेथड है जो हमने कहा, जैसे इसको क्या करते हैं, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया और ये फोर हो गया। अब इसको ऐड कीजिएगा तो कितना हो गया, दस हो गया, और इधर भी वन टू थ्री फोर, ठीक है, इधर भी कितना हो गया दस हो गया, यानी दस गुने दो बीस, इधर भी ऐसे भी हो रहा है, और इधर भी उसी तरह एक दो तीन चार इसी तरह लिख लेंगे, सबको ऐड करेंगे दस यहाँ भी होगा, दस यहाँ भी होगा, तो ये भी हो जाएगा बीस, इधर एक, ठीक है, वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, तीन दो पाँच और एक छः, उस तरह भी मेरा छियालीस आ जाता है, ठीक है। तो दोनों कंडीशन में मेरा क्या होगा, सेम होगा, लेकिन वो थोड़ा क्विकेस्ट मेथड है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर कितना हो जाएगा, बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक। अब देखिए ये डेटा सफिशिएंसी का क्वेश्चन है, यहाँ कह रहा है कि चार पीपुल है, A B C D and D है, यानी कि चार है, ए बी है, सी है, डी है, और सबका जो है एज है पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल। अब हमको बताना है कि कौन सा पंद्रह साल का है, ठीक है ना। तो जैसे पहला स्टेटमेंट में क्या है कि D is the fifteen years, D is not fifteen years old, ये दिया हुआ है कि डी जो है मेरा पंद्रह साल का नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ये बताना है डाटा सफिशिएंसी। तो ये क्या कर रहा है कि डी जो है मेरा, डी क्या है, पंद्रह साल का नहीं है, ठीक है ना। डी जो है क्या कर रहा है कि पंद्रह साल का नहीं है। उसके बाद क्या कह रहा है कि पहला स्टेटमेंट से, ठीक है, C is five years old, C की उम्र पाँच वर्ष है, और ए जो है क्या है, ओल्डर देन बी है। A is not older than B, either B और नॉट डी. ए तो ना ही क्या है कि बी से बड़ा है, ना ही क्या है डी से बड़ा है, ठीक है। यानी कि दोनों कंडीशन में क्या हो गया कि ए जो है बी से भी छोटा है और डी से भी छोटा है, ठीक।
अब देखिए अगर हम इस तरह से कर देते हैं यहाँ पर, ठीक है, अगर हम क्या कर देते हैं यहाँ पर कर दिए, मान लीजिए यहाँ लिख दिए ए बी सी और डी, ठीक है, डी तो सी कितना पाँच वर्ष का है, यहाँ पर देखिए दिया गया है। अब डी हो गया तो डी पंद्रह साल का नहीं है, तो यानी ये क्या हो गया, या तो ये पंद्रह साल का होगा, ठीक है, ये वाला पंद्रह साल का होगा, या फिर बी पंद्रह साल का होगा। डी दो पंद्रह साल का नहीं होगा, ठीक है, डी जो है पंद्रह साल का नहीं होगा, तो ये कितना हो जाएगा, दस साल का होगा, या फिर मेरा बीस साल का होगा जब पंद्रह साल का नहीं हुआ तो, ठीक। इसमें भी एक कंडीशन और क्या कह रहा था कि ए जो है क्या है, बी से छोटा है और इसके साथ ही डी से भी छोटा है। अब देखिए ए जो है बी से छोटा है, ए अगर बी से छोटा होगा तो बी अगर पंद्रह साल देंगे तभी ना हम इसको दस साल दे सकते हैं, ठीक है। छोटा है यानी छोटा करने के लिए हमको क्या करना होगा, यहाँ दस साल लिखना होगा, ठीक। जब ये दस साल हो गया तो ये वाला क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिक बीस साल हो गया। इस कंडीशन में भी ए क्या हो गया, देखिए डी से छोटा हो गया, तो यही मेरा पहला वाला क्या हो गया, सफिशियंट तो हो रहा है। इससे हम बता पा रहे हैं कि बी कौन पंद्रह साल का होगा, तो यहाँ पर बी पंद्रह साल का होगा। तो पहला वाला जो स्टेटमेंट है वो तो सफिशियंट है ये बताने के लिए कि कौन सा जो है पंद्रह साल होगा, फर्स्ट वाला जो है सफिशियंट है। दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा स्टेटमेंट में क्या कह रहा है कि D is older than A, D जो है ए से बड़ा है, who is older than C. लेकिन अब देखिए यहाँ पर बी के बारे में ना तो डी के साथ रिलेशन दिया गया है ना ही सी के साथ रिलेशन दिया गया है। इसे हम कैसे क्या जानेंगे, सिर्फ यहाँ पर बताया गया है कि ये डी से बड़ा है ए, ठीक है, डी जो है ए से बड़ा है और ए सी से बड़ा है, लेकिन बी का रिलेशन हमको पता ही नहीं है, ना ही किसी का एज यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो ये वाला जो है सेकंड वाला को हम नहीं कर सकते हैं, इससे डाटा सफिशियंट है, तो पहला वाला ही केवल सफिशियंट है ये आंसर देने के लिए कि कौन पंद्रह साल का होगा। तो कौन सा आंसर होगा, data in one alone are sufficient, ये बिल्कुल सही होगा। ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल ग-, सही होगा, ये भी गलत होगा, आइदर वन आइदर टू ये वाला होगा नहीं, तो आइदर दोनों का एक साथ होगा ही नहीं। तो यह पहला वाला जो होगा आंसर मेरा क्या होगा, सही होगा। अब देखिए कह रहा है कि कुछ कंप्यूटर क्या है, लैपटॉप है, ठीक है, कुछ कंप्यूटर क्या हो गया, लैपटॉप हो गया।
तो कुछ कंप्यूटर क्या हो गया, लैपटॉप हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है कि some laptop are tablet, some laptop are क्या हो गया, टैबलेट। तो ये सिलोजिज्म का क्वेश्चन है, तो इसमें एक बात याद रखना है, यदि मेरा स्टेटमेंट क्या है, पॉजिटिव है, तो मेरा जो कंक्लूजन होगा वो हमेशा पॉजिटिव होगा, और अगर स्टेटमेंट नेगेटिव है तो कंक्लूजन भी क्या होगा मेरा, नेगेटिव होगा, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्या कह रहा है कि नो टैबलेट इज़ मोबाइल। अब देखिए ये वाला क्या होगा, no tablet is mobile, tablet का मोबाइल के साथ कोई कनेक्शन नहीं होगा। कंक्लूजन में नो मोबाइल इज़ लैपटॉप, देखिए नो मोबाइल इज़ लैपटॉप, तो ये बोलेगा कि लैपटॉप और मोबाइल के साथ क्या कोई नेगेटिव रिलेशन कुछ दिया है क्या, नहीं दिया गया है। क्योंकि मोबाइल का जो है टैबलेट के साथ नेगेटिव रिलेशन है कि ना तो टैबलेट का कोई मोबाइल में जाएगा, ना ही मोबाइल का कोई टैबलेट में आएगा, ठीक है। अगर हमको बोलता, ये देखिए यहाँ पर जो है देखने से पता चलेगा ये जो पार्ट है लैपटॉप और टैबलेट का जो पार्ट है, ये पार्ट जो है मोबाइल में नहीं आ सकता, ठीक है। यानी हम कह सकते हैं कि some laptop are not mobile, यानी कि जो भी लैपटॉप का पार्ट टैबलेट का साथ शेयर है वो क्या है, मोबाइल में कभी नहीं आएगा, क्योंकि टैबलेट और मोबाइल के बाद बीच में दुश्मनी है। लेकिन हम ये नहीं कर सकते कि कोई भी मोबाइल क्या होगा, लैपटॉप में नहीं आएगा, अ, कोई भी जो है लैपटॉप वाला जो है मोबाइल में नहीं आएगा। ये अगर बोलेगा पॉसिबिलिटी का कोड, अगर हंड्रेड परसेंट क्या कि ये श्योर नहीं है लैपटॉप में सभी आएगा कि नहीं आएगा, तो उस कंडीशन में पॉसिबिलिटी का अगर केस रहता तो वो क्या होता, सही हो जाता। जो मेरा हंड्रेड परसेंट श्योर है तो उसका क्या होगा, पॉसिबिलिटी का केस क्या होगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि हम जान रहे हैं तो पॉसिबिलिटी तो गलत होगा, और जो श्योर नहीं है तो पॉसिबिलिटी का केस क्या होगा, सही होगा। अगर यहाँ पर रहता कि सभी मोबाइल, सभी सॉरी सभी लैपटॉप जो है मोबाइल पे जा सकता है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये जो है पार्ट नहीं आएगा मोबाइल में कभी भी, इसलिए सभी लैपटॉप वाला मोबाइल में नहीं आएगा। इसका पॉसिबिलिटी भी मेरा क्या होगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो कोई भी ऐसा नहीं कर सकते कि मोबाइल लैपटॉप नहीं होगा, ठीक है। तो ये वाला क्या है, गलत होगा। नेक्स्ट क्या है, no tablet is a computer. ये देखिए टैबलेट और कंप्यूटर के बीच में क्या है, ये तो कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि ये, ये जो कंप्यूटर है ये लैपटॉप के साथ रिलेशन है और ये क्या है, टैबलेट के साथ रिलेशन है, इसलिए इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है, ये क्या होगा, इसलिए गलत होगा। तो यहाँ पर जो है कोई भी मेरा नहीं होगा। लेकिन ये देखिए कौन सा होगा इसमें, option number D is the correct answer. Next है कि ये एनालॉजी का क्वेश्चन है, इसमें देखिए जैसे इसमें एट से मल्टीप्लाई कर दिए तो इतना होगा, इसमें भी अगर एट से मल्टीप्लाई कर दिए तो इतना होगा, तो इसमें भी अगर एट से मल्टीप्लाई करके देखते हैं तो तीन सौ थर्टी नाइन को एट से जब मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना हो गया, सात और चौबीस प्लस सात हो गया इकतीस, लेकिन तीन सौ बारह तो है नहीं। तो देखिए एक केस और यहाँ पर ये कंडीशन तो हुआ होगा नहीं। तो नेक्स्ट अगर देख सकते हैं तो अगर आप इसको जो है आठ से गुना कर रहे हैं और इसको क्या कर रहे हैं, इसको भी आठ से गुना कर रहे हैं, तो आप देखिए इसमें एक कॉमन है कि पहला वाला इसमें जो है नंबर में जो फर्स्ट डिजिट है वो भी आठ है और इस नंबर में भी जो है फर्स्ट डिजिट आठ है, तो इसको भी फर्स्ट डिजिट लेके गुना करते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको जो है नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, पहला डिजिट से, तो थर्टी नाइन इंटू नाइन करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस अगर रहता दो सौ सत्तर प्लस इक्यासी कितना हो जाएगा, तीन सौ इक्यावन। आप गुना करके देखो तीन सौ इक्यावन हो जाएगा, ठीक है, तीन सौ कितना हो गया, इक्यावन हो गया, ठीक है ना, तो तीन सौ इक्यावन इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक निश्चित कूट भाषा में इंजीनियर को ये लिखा गया है, तो कैसे होगा, इंजीनियर है E N G I N double E R, ठीक है, अगर ध्यान से इसको देखें तो आर डबल ई, तो यहाँ से क्या ले लिया, आर डबल ई ले लिया, आर डबल ई ले लिया, फिर लास्ट में है ई एन जी, तो ई एन जी यहाँ से ले लिया, ई एन जी, और बीच में आई एन, तो आई एन को ज्यों का त्यों उतार देता है यहाँ पर आई एन, ठीक है, ये वाला ज्यों का त्यों बीच वाला, और इसको जो है रिवर्स करके लिख दिया गया है यहाँ, और ज्यों का त्यों इसको यहाँ पर लिखा दिया गया, ठीक आ गया। तो सेम इसी तरह क्या करना है हमको, इसको करके देखना है प्रोड्यूसर को। तो प्रोड्यूसर में देखिए लास्ट का जो दो लेटर है P R O D U C E R, ठीक है, तो कैसे करेंगे इसमें कि ये तीन ले लिए, ये तीन ले लिए, इसको ज्यों का त्यों उतार दिया, डी यू हो गया, और इसको जो है ऐसे करके लिख देना है, यानी आर हो गया, ई हो गया और सी हो गया, और इसको जो है ऐसे ही लिख देना है पी आर ओ। तो ये किसमें है, R E C D U P R O, पहला वाला ऑप्शन नंबर ए में। तो ये थे important questions. Thanks for watching working thoughts.